दोस्तों, आज आपके लिए एक ऐसी रेमेडी लेकर आई हूँ जो कि आपके पेट से जुड़ी हुई सारी बीमारियों को दूर करेगी। चाहे कब्ज़ की परेशानी हो, चाहे एसिडिटी की परेशानी हो या अपच की परेशानी हो। इसके अलावा दोस्तों, हार्ट से संबंधित सारी बीमारियाँ जो हैं वो भी दूर होंगी। कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करेगी। इसके साथ ही साथ दोस्तों, नसों में यदि ब्लॉकेज की परेशानी है या दबी हुई नस की परेशानी है, वो सारी चीज़ें दूर होंगी इस आसान सी रेमेडी से। बहुत बढ़िया आयुर्वेदिक तरीका आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आप लोग इसे ज़रूर बनाएँ और इसे ज़रूर लें, आपको इसका बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। दोस्तों, हमें अपने खाने पीने का ध्यान रखना चाहिए, हेल्दी चीज़ें हमें ज़रूर लेना चाहिए। सबसे पहले दोस्तों, इस रेमेडी के लिए जो मैं चीज़ ले रही हूँ उसमें है लेमन। मैंने नींबू को कम से कम दो से तीन बार पानी से धो लिया है, क्योंकि यहाँ पर जो लेमन है दोस्तों, इसका इस्तेमाल केवल नींबू का रस नहीं चाहिए, आपको यहाँ पर नींबू का इस्तेमाल छिलके सहित ही करना है। जो लेमन पील होता है ना, नींबू का छिलका जो होता है वो नींबू के रस से दस गुना ज़्यादा ताकतवर होता है। जितना नींबू के रस में विटामिन सी होता है, उससे कई गुना ज़्यादा विटामिन सी नींबू के छिलकों में होता है। बहुत सारे विटामिन और मिनरल होते हैं लेमन पील में। तो नींबू का इस्तेमाल हमें छिलके सहित ही करना है। तो इसके बाद आप लोग कभी भी नींबू के छिलके को ना फेंकें दोस्तों। जो लोग बढ़ते हुए वज़न से परेशान हैं, जिनका वज़न कम नहीं हो रहा है, जिनका बहुत ज़्यादा बेली फैट बढ़ चुका है, वे भी इस रेमेडी को लेंगे ना दोस्तों, तो वज़न को घटाने में बहुत आसानी होगी। अगर लीवर की कोई परेशानी है दोस्तों, तो उसके लिए तो एक रामबाण नुस्खा आपके लीवर को स्वस्थ रखेगी ये रेमेडी, क्योंकि इसमें केवल तीन चीज़ों का इस्तेमाल करूंगी और तीनों ही बहुत पावरफुल चीज़ें हैं हमारी सेहत के लिए। तो लेमन के बीज को, सीड्स को मैं अलग करती जा रही हूँ और यहाँ पर नींबू को मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। आप चाहें तो इस रेमेडी को ज़्यादा बनाकर भी रख सकते हैं। कम से कम 10 से 15 दिन आप इसे ज़रूर लें, आपको इसका बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। खून के गाढ़े होने की समस्या है तो खून के गाढ़े होने की समस्या दूर होगी, ब्लड सर्कुलेशन फास्ट होगा, खून को पतला करेगी ये आसान सी रेमेडी। एक लेमन लिया है, छः से सात लहसुन की कलियां लेना है। लहसुन का इस्तेमाल हम लोग खाने में करते हैं, दाल में डालते हैं, सब्जी में डालते हैं, परंतु जो कच्चे लहसुन के गुण होते हैं, जो पोषक तत्व होते हैं दोस्तों, वो हमारे शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। नसों की कमज़ोरी, नसों के ब्लॉकेज या फिर खून गाढ़े होने की समस्या को दूर करता है कच्चे लहसुन का सेवन। तो आठ से दस कलियों को ले लिया है मैंने। इसके बाद आपको इनका छिलका उतारना है। छिलका उतारने के बाद आपको लहसुन को बारीक बारीक टुकड़ों में काट लेना है। आप चाहें तो ग्रेटर की मदद से ग्रेट भी कर सकते हैं या छोटे छोटे टुकड़ों में लहसुन को काट भी सकते हैं। इससे हार्ट ब्लॉकेज की जो परेशानी है वो भी दूर होगी। शरीर में बह रहा खून पतला होगा, आपका ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होगा दोस्तों। और साथ ही साथ जो लहसुन होता है, कच्चा लहसुन जो होता है, वो हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है, हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। वात, पित्त और कफ रोग से आपको छुटकारा मिलेगा। तो लहसुन की कलियों को मैंने छील लिया है, आप देख सकते हैं बिल्कुल बारीक बारीक मैं इसे काट रही हूँ। बहुत ही किफ़ायती, बहुत ही सस्ती और बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव रेमेडी है दोस्तों। आपके डाइजेशन को इम्प्रूव करेगी, कॉन्स्टिपेशन की समस्या भी दूर होगी। यदि लंबे समय तक हमें कब्ज़ रहता है, कॉन्स्टिपेशन रहता है दोस्तों, तो धीरे धीरे वह बवासीर में तब्दील हो जाता है। बवासीर की परेशानी भी दूर होगी। तो लहसुन को इस तरह से छोटे टुकड़ों में आपको काट लेना है, लहसुन और नींबू दोनों की क्वांटिटी मैंने बराबर ली। एक नींबू में मैंने छः से सात कलियाँ कलियाँ बड़े साइज़ की हैं, छः से सात कलियों का इस्तेमाल करना है। और ज़्यादा बनाकर रखना चाह रहे हैं तो दो लेमन ले सकते हैं और पंद्रह से सोलह लहसुन की कलियाँ। दोनों को अच्छे से मिक्स करना है, लहसुन और नींबू के टुकड़ों को मिक्स करना है। इससे दोस्तों आपकी इम्यूनिटी बढ़ेगी, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी और साथ ही साथ दोस्तों खून की समस्या दूर होगी। जो खून गाढ़ा होने की समस्या होती है ना दोस्तों, खून गाढ़ा होता ना, हमारी नाड़ियों में, हमारे नसों में ठीक तरह से बहने नहीं पाता है और आगे चलकर ये प्रॉब्लम कर देता है। हार्ट ब्लॉकेज की प्रॉब्लम, ये बहुत सी प्रॉब्लम आती है। आपके ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करेगी ये रेमेडी। जिन जिन्हें हाई बीपी है उन्हें तो ज़रूर इसे लेना है, ये इतनी ज़्यादा फ़ायदेमंद रेमेडी है दोस्तों। खाना जो हज़म नहीं होता है, इनडाइजेशन, गैस, ये सारी परेशानियाँ, खट्टी डकार, ये सारी चीज़ें दूर होंगी। अगली चीज़ आपको लेना है शहद। शहद जो होता है दोस्तों, ये भी हमारे शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो मैंने यहाँ पर एक कांच की छोटी बॉटल ली है, आप चाहें तो थोड़ा ज़्यादा भी ले सकते हैं। एक लेमन लिया है और सात कली लहसुन की ली है, जिसे बारीक काटने के बाद मैंने इस कांच की बॉटल में डाल दिया है। ये देखिए, और थोड़ा चम्मच से मैं इसे अंदर दबा दिया है। थोड़ा सा मैंने इसमें दो चम्मच शहद डाला है, परंतु अभी शहद कम है। इतना शहद होना चाहिए कि आपकी जो बॉटल है वो शहद से भर जाए। आपकी जो बॉटल में जो नींबू और लहसुन के जो बारीक बारीक टुकड़े हैं वो शहद में डूबे हुए होना चाहिए, ताकि ये रेमेडी हमारी अच्छी वर्क कर सके, ख़राब ना होने पाए। और आपको इसे कम से कम दो तीन दिन तक ऐसे ही रखे रहने देना। आप चाहें तो इसे फ्रीज़ में रखें, थोड़ी गर्मी है अभी, बिना फ्रीज़ के चीज़ों में स्मेल आने लगती है, तो आप चाहें तो इसे फ्रीज़ में रख सकते हैं और तीन दिन के बाद ही आप इसका इस्तेमाल करें। एक चम्मच आपको रोज़ खाना है गर्म पानी के साथ। तो लहसुन, नींबू और शहद, ये तीनों ही इतने पावरफुल हैं जो कि आपके को सेहतमंद रखेंगे, पेट से जुड़ी हुई सारी परेशानियाँ दूर होंगी। तो अच्छी तरह से मैंने इसे चम्मच के पीछे के हिस्से से, बॉटल थोड़ी छोटे साइज़ की है दोस्तों, क्योंकि मैंने यहाँ कम क्वांटिटी का बनाया, इतना बनाया है कि चार पाँच दिन ये काम आ जाए।
आप एक सप्ताह लेकर देखें, आपको खुद को बहुत ही राहत मिलेगी। तो अच्छी तरह से इसे पहले मिक्स कर लें, उसके बाद ही आपको इसका इस्तेमाल करना है। ये देखें तो लहसुन और नींबू के जो छोटे छोटे टुकड़े हैं, छिलके सहित इस्तेमाल किया है, इसे शहद में डूबे रहने दीजिए। दो तीन दिन तक शहद में ये अच्छी तरह से पक जाएँगे, आपसे खाते भी बनेगा और ये रेमेडी हमारी बहुत अच्छा वर्क करेगी। आप चाहें तो नींबू के और छोटे टुकड़े कर सकते हैं और शहद में ये पक जाएगा तीन दिन के अंदर। आप चाहें तो चार पाँच दिन भी रख सकते हैं और उसके बाद आप इसका इस्तेमाल करें। नसों में ब्लॉकेज का क्या कारण है दोस्तों? यदि हमारा खान पान ठीक नहीं होता है तो कई बार हमारी जो नसें हैं कमज़ोर हो जाती हैं, उनमें ब्लॉकेज की समस्या आ जाती है। यदि हमारा खून बहुत गाढ़ा होता है तभी नसों में जो बह रहा खून गाढ़ा होता है तो अच्छी तरह से ब्लड सर्कुलेशन नहीं हो पाता है और इससे धीरे धीरे नसों पर दबाव पड़ता है और कई बार लकवा जैसी बीमारी का भी खतरा रहता है। इसलिए नसों की कमज़ोरी नसों के दबाव को दूर करेगी ये आयुर्वेदिक रेमेडी। एक गिलास गर्म पानी लिया है और गर्म पानी में आपको ये एक चम्मच डालना है। लहसुन, नींबू और शहद का ये जो मिक्सचर है इसे मैंने केवल एक चम्मच डाला है। गर्म पानी के साथ ही आपको लेना है, तीन से चार दिन बाद ही इस्तेमाल करें। बहुत बढ़िया रेमेडी है, आपको बहुत राहत मिलेगी। आप इसे ज़रूर बनाएँ दोस्तों, ज़रूर लें। आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल होगा। अगर दिल से जुड़ी कोई बीमारी है, हार्ट डिसीज़ है, वो बिल्कुल ही दूर होगी। आपका पेट अच्छा रहेगा। आपके वज़न को घटाने के लिए तो एक रामबाण नुस्खा है। पेट बहुत ज़्यादा निकल चुका है, वो भी बिल्कुल ही सपाट होगा और आप अपना मन चाहा वज़न पा सकते हैं। इसके अलावा आपके चेहरे पर चमक आएगी। जब हम हेल्दी चीज़ें लेते हैं तो उसका प्रभाव हमारे स्किन पर भी पड़ता है। तो बहुत ही सेहतमंद रेमेडी शेयर की है। वीडियो जरा भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। साथ ही साथ मेरे चैनल Shikha's Kitchen को सब्सक्राइब ज़रूर करें, कमेंट ज़रूर करें।